दोस्तपूर में अतिक्रमण की वज़ा से खत्म होता मजुई नदी का अस्तित्व विपिंद्वेदी की रिपोर्ट दोस्तपूर अमबेडगर नगर दो जिनपदों को जोडने वाली मजुई नदी जैतिपूर से निकल कर दुर्वासात तक बहती है नदी का अस्तित्व अब इस्थानिय लोगों द्वारा निजी स्वार्थ के चलते अतिक्रमण करनी की वज़ा से खत्रे में होता चला जा रहा है मुगलों की द्वारा दोस्तपूर और अमबेडगर नगर के बीच की दूरी को कम करनी के लिए मजुई नदी का मजुई नदी पर पुल निर्मान किया गया था यह पुल पिछले वर्ष बारिस में च्छतिग्रस्त हो गया था भारी वाहनों के आब अगमन पर रोक भी लगी थी लेकिन चोरी छुपे भारी वाहन पास करने लगे हैं लोगों की लालसा की वज़ा से अतिक्रमन नदी पर बढ़ता चला जा रहा है और इस नदी का अस्तित्व अब खत्रे में पढ़ गया है नदी के पलपर सटकर मकान बनाए गए हैं नदी के बोडर तक दोस्तपुर नगर पंचायत के कूड़े के धे निजी लोगों की मिले भगत से पाटे जा रहे हैं और गंदगियों की अंबार लग गई है और भूमी धर नदी के अस्तित्व को खत्म करने के लिए जुताई बुआई कर रहे हैं राजस्व विभाग इस पर एक दम खामोश है यदि समय रहते उच्चदिकारियों की द्वारा अतिक्रमन कारियों पर कारेवाई नहीं हुई तो शायद नदी का अस्तित्व मिटने में अब ज्यादा समय नहीं लगेगा यह है इतहास के पन्नों पर एक वजूद बन कर रह जाएगा दोस्त पूर अंबेड करनगर से विपिन कुमार दिवेली की रिपोर्ट